नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल tech tips 44 में। दोस्तों, और आपने एचडीएफसी बैंक का UPI RuPay credit card apply किया था, लेकिन अभी तक आपको अपने क्रेडिट कार्ड के अपडेट के बारे में आपको नहीं पता है। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स को देखना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने HDFC bank UPI RuPay credit card की डिटेल्स को देख सकते हैं, किस तरीके से आप अपने क्रेडिट कार्ड के नंबर, एक्सपायरी डेट और सीवीवी कोड को किस तरीके से आप देख सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जब तक आपको अपने एचडीएफसी बैंक के यूपीआई रुपे क्रेडिट कार्ड की एक्सपायरी डेट आपको नहीं पता होगा, तब तक आप किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में अपने क्रेडिट कार्ड को लिंक नहीं कर सकते। इसलिए दोस्तों आपको अपने एचडीएफसी बैंक के यूपीआई रुपे क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स को देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने एचडीएफसी बैंक के यूपीआई रुपे क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स को देख सकते हैं, किस तरीके से आप अपने क्रेडिट कार्ड के नंबर, एक्सपायरी डेट या सीवीवी कोड को किस तरीके से आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा तरह एक ही बात कहूंगा, अगर आप किसी भी बैंक का कोई भी क्रेडिट कार्ड आप लेना चाहते हैं तो मैंने आपके लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। उसी लिंक पर क्लिक करने के बाद आप ये मालूम कर पाएंगे कि आपका किन किन बैंकों की तरफ से क्रेडिट कार्ड के लिए ऑफर है, और अगर आपको ऑफर मिलता है तो इजीली वहां से आप कोई भी क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद दो मिनट का टाइम निकल के आप अपना ऑफर जरूर चेक करें, और अगर आपको ऑफर मिलता है तो वहां से आप क्रेडिट कार्ड जरूर अप्लाई करें। तो चलिए दोस्तों मैं चलता हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप अपने एचडीएफसी बैंक के यूपीआई रुपे क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स को देख सकते हैं।
दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और मैंने गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया हुआ है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप में कोई एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है my cards dot H D F C bank dot com. ये एच डी एफ सी बैंक की वेबसाइट है। यहाँ से आप अपने क्रेडिट कार्ड को टोटली मैनेज कर सकते हैं। आपको इस वेबसाइट पर विजिट कर जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। दोस्तों मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको गेट ओटीपी पर आपको कर देना है क्लिक। जैसे आप गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को आपको वैलिडेट करना होगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूँ। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद मैं गेट ओटीपी पर कर देता हूँ क्लिक। अब दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास एक ओटीपी आ चुका है, तो मैं इस ओटीपी को यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। जैसे आप ओटीपी एंटर करने के बाद सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो ओटीपी है वो वैलिडेट हो जाएगा और आपकी मोबाइल स्क्रीन पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से, जैसा कि अब आप देख रहे हैं मेरे फ़ोन की स्क्रीन पर। अब दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन पर मैं सक्सेसफुली इसमें लॉगिन हो चुका हूँ। लॉगिन होने के बाद आप यहाँ से अपने क्रेडिट कार्ड को टोटली मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि आप दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं लिखा हुआ है टेंशन, तो यहाँ पर आप अपने क्रेडिट कार्ड की टेंशन को देख सकते हैं। इसके बाद लिंक ई को देख सकते हैं, रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ कार्ड कंट्रोल, तो यहाँ पर आप अपने क्रेडिट कार्ड की इंटरनेशनल और डोमेस्टिक ट्रांजेक्शन को मैनेज कर सकते हैं, स्टेटमेंट देख सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं, यानी कि टोटली यहाँ से आप अपने क्रेडिट कार्ड को मैनेज कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे यह लिखा हुआ क्रेडिट कार्ड टू, यानी कि हमारे पास दो क्रेडिट कार्ड है और यहाँ पर पहला ये क्रेडिट कार्ड शो हो रहा है हमारा, ये money back plus credit card, और जो दूसरा क्रेडिट कार्ड है यूपीआई रुपे क्रेडिट कार्ड। अब बात करते हैं किस तरीके से आप अपने यूपीआई रुपे क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स को देख सकते हैं, किस तरीके से आप अपने क्रेडिट कार्ड के नंबर वगैरह को देख सकते हैं, एक्सपायरी डेट होगी, सीवी कोड, ये किस तरीके से आप अपने यूपीआई रुपे क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स को देख सकते हैं।
तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे, ध्यान से देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है स्वाइप टू सी कार्ड, देखते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको ऐसे स्वाइप आपको करना होगा। ये देखिए ऐसे स्वाइप किया और यहाँ पर हमारा यूपीआई RuPay credit card है वो आ चुका है। अब देखिए हमारा यूपीआई RuPay credit card है। अब हमें इसके नंबर्स वगैरह को देखना है ताकि अगर हम किसी में यूपीआई अपने यूपीआई RuPay credit card को लिंक करेंगे किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में, तो उसके लिए हम अपने क्रेडिट कार्ड की एक्सपायरी डेट वगैरह भी वहाँ पर एंटर करनी पड़ेगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक्सपायरी डेट वगैरह देखने के लिए यहाँ पर देखेंगे एरो टाइप में एक आइकन बना हुआ है, यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। देखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को एंटर आपको करना होगा। दोस्तों डेट ऑफ बर्थ को एंटर करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको प्रोसीड वाले बटन पर कर देना है क्लिक। तो दोस्तों मैं यहाँ पर उनकी डेट ऑफ बर्थ को एंटर कर देता हूँ जिनका ये क्रेडिट कार्ड है। तो यहाँ पर मैंने डेट ऑफ बर्थ को एंटर कर दिया। इसके बाद मैं प्रोसीड वाले बटन पर कर देता हूँ क्लिक। जैसा प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर दोबारा से प्रोसीड पर क्लिक करना है। इसके बाद रीडायरेक्ट हो जाएंगे इस वाले पेज पर। अब दोस्तों यहाँ पर आपको वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर आपके सामने सिर्फ एक ही ऑप्शन मिलेगा क्रेडिट कार्ड का। अगर आपके पास बैंक अकाउंट है तो यहाँ पर आपके पास हो सकता है डेबिट कार्ड का भी ऑप्शन हो या फिर नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन हो। तो जिनके पास इनका ये क्रेडिट कार्ड है उनके पास सिर्फ क्रेडिट कार्ड है एच डी एफ सी बैंक का। तो मैं जो पहले से उनका कार्ड है एच डी एफ सी का money back plus credit card, उसकी डिटेल यहाँ पर वेरीफाई मुझे करानी होगी। तो देखिए यहाँ पर कार्ड के जो लास्ट फोर डिजिट है वो एंटर करने पड़ेंगे, जो कि मैंने एंटर कर दिया। इसके बाद एक्सपायरी डेट एंटर करनी है, पिन एंटर करना है, बॉक्स पर टिक करना है। इसके बाद आपको वेरीफाई भी करना है क्लिक। दोस्तों जैसे आप वेरीफाई कार्ड वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से। अब दोस्तों आपके पास एक ओटीपी आ जाएगा सिक्स डिजिट का, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। तो दोस्तों हमारे पास एक ओटीपी आ चुका है, तो ओटीपी को हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं। ओटीपी एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट वाले बटन पर आपको करना है क्लिक। अब दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने ओटीपी को एंटर कर दिया। इसके बाद मैं सबमिट वाले बटन पर कर देता हूँ क्लिक। जैसे आप सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो क्रेडिट कार्ड की डिटेल यहाँ पर आपको शो हो जाएंगी। अब दोस्तों आप देख सकते हैं मेरी मोबाइल स्क्रीन पर यहाँ पर हमारे यूपीआई RuPay credit card की डिटेल्स हमारी मोबाइल स्क्रीन पर शो हो चुकी हैं। और जब आप किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में अपने यूपीआई RuPay credit card को लिंक करेंगे तो वहाँ पर आपको एक्सपायरी डेट को आपको एंटर करना होगा। तो आपको अपने यूपीआई RuPay credit card की डिटेल्स को लिख लेना है। उसके बाद आप इजीली किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में अपने रुपे क्रेडिट कार्ड को लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने H D F C bank UPI RuPay credit card की डिटेल्स को देख सकते हैं। I hope कि वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी और वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हाँ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।